मामला मसौली थाना श्येत्र महला भूली गंच जिलाबारबंकी का है जहां अचार सहीता लगवे के बाद भी दबंगो द्वारा कानून विवस्ता की धज्या उड़ाई जा रही है और पुलिस प्रिशासन द्वारा दबंगो का संरक्षर खुले आम किया जा रहा है जिलाबारबंकी के ग्राम मसौली महला भूली गंच के निवासी रमीश गुपता अपने पाच बच्चों वपतनी के साथ अपने परिवार का पालन पोशन पानी पूरी वा लाई बेच कर कर वही परोस में लल्लू वर्मा ने अपना घर बनवा रखा है और आए दिन गुपता परिवार को पिर्टाड़ित किया करते हैं कि पचासों बार लडाई जग्रा हो चुका है और मामलड थाने तक जाता है और हर बार गुपता परिवार को पिरशासन की तरफ से नहीं कराई गई उन्होंने ये भी बताया कि जिन घायलों का एक्स्रा करवाया था उनको अगले दिन रविवार 24 माल 2019 को मसौली थाने बुलाया था जिस पर हम लोग मसौली थाने गए और सिपाही आरपी सिंग ने ये कहकर वहां से भगा दिया कि आज रविवार है आज के लिए कोई ठोसकदम नहीं उठाए गए हैं वो थाना इंचार संतोष कुमार सिंग पुरिसिया रोक गरीबों पर ही दिखाते हैं दबंगों को दो संरक्षर देते हैं पीरित परिवार ने प्रिशासन पर भी उंगली उठाई है कि कई बार तहरीर दी गई थी लेकिन लोग कुछ कर पाओगे अब देखना है कि इन जंता के रखवालों के खिलाफ क्या कारिवाई होगी और इन दबंगों के खिलाफ क्या कारिवाई होगी किस से मामला हुआ था किस से लड़ाई हुई लल्लू मुनीम और सुसील रखिन दीपिन एक सरह तिनी लोग का था है किन-किन लोगों के चोटे आई हैं अन्जय तहां का चोट लगी है है हाथ लगी है अच्छ ओठे लगी है और कौन-कौन किस किस दो चोल लगी राधिका के शुकन्जय के और मेरे मैं ममी के पीताजी का कहया नाम रमेश्च छंड लगी है नत में हांद वर और आक में ऑर आख में अच्छ ड़ी बाहें है पर पचोड लगी है झाल झाल